हेलो दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल गोल अचीवर्स में और आज ये जो लेक्चर है ये डी एफ एफ सी आयल का जो आपका एक्जाम है ऑपरेशन इन बीडी जिसके अंदर टीन पोस्ट है मैनेजर एक्जेकिटिव एंड जूनियर तो हम लास्टेट करकी कर लेंगे लास्ट में इतना जादा हो जाता है हेक्टिक कि सम्मिक्स एंड मैच होजाता है तो खेर अभी मैं आज का स्टार्ट करवाती हूं मैंने आपको बताया था कि हमारा जो हमने हिस्ट्यू आफ इंडियन रेल्वेस पढ़ना स्टार्ट किया 1832 से 2% जिसको मैंने 5 पार्ट में डिवाइड किया था एक मैं आपको इंडस्ट्रियल रेल्वेस करवा चुक्यों और आज हम स्टार्ट करेंगे अपना पैसेंजर रेल्वेलर आपको याद हो तो इसको टाइमिंग मैंने आपको बताया था वो आपका मेजरली 1853 से लेके 19 1924 तक रहा है और आप से मैंने पूछा था एक कोश्चन के 1924 में क्या हुआ था जिसका किसी ने भी आंसर नहीं दिया तो ठीक है मैं भी नहीं बताऊंगी जब तक आप लोग कमेंट बॉक्स में नहीं बताएंगे तो अब जब हम पैसेंजर रेल्वे की बात करते हैं तो इ आपका इस्ट की तरफ बढ़ लाता एंड जो बाद में इस्ट इंडिया रेल्वे भी बना था उसके बाद क्या हुआ था इन लोग को और ज्यादा समान लोट करने के लिए रेल्वेस की जरुवत पढ़ने ही पड़ी बड़ी शर्स को बट उनके पास क्या था उतना सोर्स कि वह खुद बनाते सब कुछ देखते इसलिए उन्होंने 1849 में क्या किया था गैरेंटी स्कीन विया थे वो जिसमें उन्होंने क्या ओफर दिया था कि कोई भी बिटिश कंपनी अगर चाहे तो इंडिया में आके डेल्वे डगलफ कर सकता है बदले में यह उसको लैंड द यह यह तो यह था उस कंपनी का नाम मैडरास रिएल्वे कंपनी तो उस 1852 में यह वो कंपनी स्टेबलिश होती है अब देखिए जब 1852 में अब आपनी बनी है तो अब यह प्राइवेट कंपनी है तो यह तो जल्दी जल्दी अपने अपने प्रॉजेक्स ख़तम करेंगी तो इसके बाद इसने 1853 से ही अपना काम स्टार्ट कर दिया करना और सबसे पहले इनोंने क्या लांच करते हैं यह तो अब क्या होता है फिर यह कंपनी आ जाती है और भी कंपनी इस वह इन फिर स्टेबलिश टी थी तो इस सब के बाद 553 से ही आपका सीधा पेसेंजर रेल् गुरिवा निट्या पर लुबार में देली का उस वक्त उतना बड़ा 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 करेज नहीं हो अपर देली का देली तो फिर आपका कैपिटल एज़ा शिफ्त कर दिया गया था लेकिन अगर आप नेजरली आप गर आप देखो गे तो जो जो तो कॉंग्रेस की तारर भी वाले बच्चों को पता होगा, आप Bombay ही है, इस हो के Cross Bombay तो Bombay में आपका 1853 में 1st railway स्टार्ट हुआ था, और ये कहां चे कहां था कि स्टार्ट हुआ था आपका, Bombay का है, Bombay बोरी बंडल स्टेशन, स्टार्ट हुआ था, तो नाम आप लोगों न सनोगा, ये शायद ना सुनो, बोरी बंडल स्टेशन, इस से थाने तक का आपका जो है रेल्वे स्टार्ट हुआ था, अब ये वाला कुशन जात तर सब बिच्चों को बताओगा, सब नटके जाएगे, इसमें एक इंपोर्टे लोकोमोटिव इंजन्स जो यूज हुए थे, उनका नाम था साहिब सिंथ, इनका नाम पताने का में पीछे परपस ये है आपका, कि ये इंडियन नेम्स हैं, इसलिए आपको पताओ ने चाहिए, साहिब सिंथन सुल्तान, चिकें, इसमें यूज हुए थे, और ये जो आप आपका मुंबर वाला जो प्लेन आपका ये बना था, मुंबई का ये जो आपका डवलब हुआ था, इसको आपको डवलब किया गया था, अंडर, ये एक्ट मैंने आपको बताया था, 1849 में, जब आपका ये गरिंटीन स्कीम आई थी, तो इसके साथ एक एक्ट भी पास हु सब्कानि पीज़ेंड था, इसका नाम था, जिए अपका ये जापका पैनिसुलर रिज़ें पहुँझा इप का ये जो पिन्साइड वालाइड से भर, जी पहुआ होँआ है, इंडिया के जू निच वाला पोर्शन है अं, इस इस पैनिसुलर रिजन इंड्या का, और यहा इंडिया पैनिसुलर रेलवे और एक 52 में आपकी कंपनी आई थी एक फिस ने बनाना इंडिया में स्टार्ट किया था और जो बॉंबे का रॉआ था फिस ट्रें रन वोजी बंडर स्टेशन से लेके थाने था यह इसी और इसी आप क्या सकते हो एक अंदर स्टार्ट किया थी में चेंशन से ख़्या थी किस एक नेम इस इंपर्टंव और इंडिया थे तर्स लेलवे रिखने है। यह इंपर्टंट अपको याद रखने है अभी क्योंते है चाहे चेह से अट्रल रेलवे साधरन रेलवे नादर नायलबे तरह से नाम होता है। इस वक्या था 1854 अब 1854 में क्यो होता है आपका जो अब आप देखेंगे अगर आप अंडिया का मैप देखते हैं मैं पूरा नहीं बना रही हूं ठीक है आएगा नहीं और टाइम भी जाएगा अगर आप से अग्या अगर आप अपका का कॉलकटा आजाता है अब आपने देख ली आपका मैड्रस अरिया में डवल ऑगया आपका बॉंबे अरियम तो इस्टॉरिक इवंट इथी इडरी तो बढ़ बेएंध्रस अनगुटा में बन आपका कॉलकटा का अब देखू इधर इन्होंने एक और रेल्वे का जिसको आता है यह अंडल इस्टर इंड्या के लिए इस्टर इंडिया के लिए उस रेल्वे का नाम था यह कहां से कहां तक चला आपका हावरा से सब्सक्राइब करें तो आप लोगों ने जरूर इस रिवर का नाम सुनोगा कॉलकटा में आपका जो था ट्रेन रण किया था और यह वाला जो हुआ था ना इसको मैंनेज किया था किस ने इस्ट इंडियन रेलवे कंपनिंग इस्ट इंडियन रेल्वे कंपनिंग जो था जो आपको याद होगा मैंने आपको इससे पहले पिछले वाले लेक्षर हें अग्रस रेल्वे का मालगेशन हुआ कि यहां पर कोदाब्री क्यूबर जब लाया था डाल्श्वरम में तब वहाँ पर आपका डेलवे के लिए जरूर पढ़ा था उसके बाद इसको इस्ट इंडियन डेलवे का नाम दे दिया गया था तो इसी नहीं आ गई यहाँ पे पॉल्कटा में यह बनाया है आपका हवरा तो हुमली वाला जो आपका रेलवे स्टेशन बनाया है इनोंने न तो यह तीचर चीज आपको पूदा पूइंट आपको याद रखने हैं अब देखो 1853 में आपका बॉंबे वारा ट्रेंड बन गया था आपका बोरी बंडर से स्टेशन से लेकर थाने तक था लेकिन अब क्या है उसके बाद लोगों को नीट तो बढ़ गया ना अब ऐसे थो यह तो यह तो यह तो सेम बहीं चीज कि 1853 तक आपका यहां तक ट्रेंड बना और 1854 अगे फिर उसका इक्सपेंशन हुआ वह और अगे तक का बन गया फिर 55 में और आगे बन गया तो इस तरह से फिर यह चीज तो एक्सपेंशन होता ही आए लेकिन में चीज वह आपको या जो आप कह सकते हो थोड़ा सा इंपॉर्डेंट चीज देट वाउस के आपका 1855 पर एक इवेंट है इस इवेंट में आपके दो लोकोमोटिव इंजन्स लॉंच हुए थे आपका कोशन्स है कोशन्स है आपका 1853 में आपकी जो ट्रेन चली है उसमें बंडर्स इस्टेशन टू आपका थाने तक उसमें जो लोकोमोटिव इंजन्स थे उनका नाम क्या है वीडियो रिपीट नहीं करोगे पीछे नहीं जाओगे बस ऐसे ही अपना आप याद करने का कोशिश करो कि कितना आपको याद आपा रहा है और साबसे आप अंसर करना कि लोकोमोटिव इंजन्स हुए थे लॉंच और यह कौंसे थे ईयर एक्सप्रेस एक और था कौंसा फेरी क्यूए इसका नम आपने शाइस चुना भी होगा फेरी क्यूए तो यह दोनों में क्या था यह दोनों ही आपके स्टीम लोकोमोटिव इंजन्स थे जो आपके 1855 में लॉंच हुए थे ठीक है एंद इसके बाद के ओता है आपका 1877 में आके पहली आपका नॉर्मल समान लोड होने वाला था पॉम्बे में आपका फस्ट पसेंजर ट्रें आया एंद एन आपका कॉलकुतन ग्रीन आगया और आपका मेडरस में तो पसेंजर आइन पड़ेगा ना अभी तक तो कि है पाख से समान लोड करकर लेजाने वाली जएफिती अभी क्या इहां पर आपको पैसेंचर ट्रेन भी चाहिए होगा इसके बाद आपका मेड़रस में भी पैसंचर ट्रेन आता है 1856 में 1856 में आता है और कहां से कहां तक चलता है यह वाला रोया इत्स प्रोया पुरम इसको गलत प्रणांस कर नहीं हूं इसको रोयापुराम वयासर वयासरा पुड़े शायद यही स्पेलिंग है जब चाहिए इस की स्पेलिंग एक वाप चेक कर ले ला रोयापुराम वयासर परड़े मैड्रस में है एक जगह यहां से स्टार्ट होकर आपकी कहा तक गई थी वलाजा रोड वलाजा रोड आपका आर्काट अ कि तो यह आपका 1856 अबंट आपका मैड्रस में जाओ आपका प एक और है किई हड़ी आपको यह जा रखनी है कौन चाहां क्वा यह आपका मद्रस वाला जो डिोपार्टमेट के निदर डवलप हूए एस्टर प्लाजस के हैं मुंबई का पैसेंजर रेंगर नेगर टेपार्टमेंट के लिए पार्टमेट के इंदर डवलप हूए बटार ह फिर उसके बाद अभी यह पेच कवर हो गया है नेक्स चीज़ पर चलते हैं में हम नेक्स पेच के तो इसके बाद क्या होता है आपका 1858 में आपका एक बड़ा चीज होता है आपका 1757 वाली कृंती उनुवान टो गया था चीज़ थी बाद इसके बाद बाद उन भी इन लोगका अपना कंट्रोल और जाद ब्याद आपका इस्टरं रेल्वे तो टो क्या होता है यह लोग बेंगाौल का जो आपका इस्टरं इंडीयन रेल्वे हुआ करत था उसके बा जिसके बाद इसने काफी सालवाद एक स्टेप लिया है इस इन 1873 अब आप यहाँ गाप देखे लिए इसके बाद यह लोग थोड़ा थोड़ा बिजी हो गए था अपना कंट्रोल और इस्टेबिश करने में अपनी पावर को और ज्यादा यूज करने में नए नए रूल्स अगर आप लोग ने देखा हो त्राम ले तो एक सिंड दीजे मज़े मैं दिखाती हूं प्र्स कि आपका रूड भार रेलवे करें चलती हूं इक शिर्लो मत परकोण से और पटैने आजमध्क इसो इस ही इस पाइब कर सकते होो इस पाइप कर सकते हो princes undhen इन धल में लोकॉमोर्टा और ठीज नूर मीुदा प्रह्ला हर ले अघर संगते हो rival या स्टीम इंजन से चलती थी या एलेक्ट्रिफाइट थी तो हो उस ट्रिवन होती थी हो इस को खीछते थी जैसे अपने हाव घोड़ा काली पहले होता था तो आप बुलकॉट जिसे रहे थी थी ते भुड़ा काली चू होता था गाउं में शाद आप लोगों ने देखा भ को बाहता है पिछ आप लोगों फ्लकटा अगर अनीवन इस वालकॉटा तो फिल्सको रिलेड कर वार हो अपे अर्मानियम धार्ट स्ट्रीट है ए अंक हम च्राल डायार यह इस अंत्य। आप एपना लेले स्ट्रेशन थी आफिन तुपे फेम्स आपन प्सेंशन थी च्छ अगर आप नॉर्मल रेल्वे का पूछते हो नॉर्मल पेसंजर रेल्वे की बात करते हैं तो वो पहले बॉंबे में आई है फिर वेंगॉल में रही है वो भी लावा पूछते हैं अगर अगर आप बात करते हैं तो तो पहले बॉंबम भी है जिए है तो इसके अलावा इसमें धीरे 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 असमें कुछ कुछ, you know, changing होते रहे आपका जो कोची साथे उसमें लाइटनिंग होने लाइट लगा दिया है लगाना श राइट की लाइट आ गया हैं कोची स्केंदर आपका फिर इसी तरह से जब लाइट आ गया है कोची से अंदर तो वह चीज ए थोड़ा थोड़ा और चेंज होते होते स्क्राइब अगली मैं बात करूँ 1920 तक आपका अलेक्ट्रिक सिग्नल लuciones जो तो था वो आपका इंट्रूडीउस हो गये था 14 electronic signal lightning का मतलग क्या है कि आपका electricity की वज़त ट्रेण suppose और उन्यक्ट्रिक्ट्रिक्रिकीज़ के विज़ा से ah आपका जो होगा हमारा हम 1920 के बाद इलेक्रिफिकेशन ऑफ ट्रेन की तरफ हम जा रहे हैं और ये लेक्रिक सिगनल लाइट्निंग जो 1920 में इंप्रोब्यूस हुई थी ये कहां से कहां तक हुई थी आपकी ये एक जगह है आपका बॉम्बे में ही है करी रोड है बॉरी रोड तो दादर दादर तो आप लोगों रहे सुना ओगा दादर नागर हुए लिञास्टे निज में था यूटी है उसकी वज़ासे निच्चर में था तो पॉम्बे में जगह है इसकी वज़ासे ही आपका ये वोचिस इस्टाट आपका ये इलेक्रिफिकेशन इसक एक बर कुछी कैप देख लेते हैं उसके बाद भी विल सी कि हम नेक्स लेक्ट्चर आज ले सकने हैं नहीं वोंट टेक बेरी लॉंग लेक्ट्चर कुछी वह बहुत बोरी हो जाएगा एक बर अगर में की तरह इसको आपको बता देते हूं सबसे पहले हमने बात करी 1853 में आपकी फर्स पैसंजर रेलवे तरही कि कहा पर आई कि बांबे में आपके कहां तक गई बांबे बोरी स्टेशन रेल लेना कि बोबे ब्षेर बंडर स्टेशन है इससे आपकी थाने तक गई चीक है एक इंपोर्टेंट है पर आपका लोको मोटिव इंजन तीन यूज़ हुए थे कौन-कौन से साहिब मतलब इंट्रोड्यूज हुए थे लॉच हुए थे साहिब सेंट एंसुल्दान और यह आपका टोटल किस ने हैंडल किया था आपका ग्रेट इंडियन पैनेंस्योलर रेल्वे उसके बाद 1854 में आपका जब आप नहां पर स्टार्ट हो गया तो उसके बाद आपका इस्टन लेल्वे इस्टन रेल्वे में आपका क्या हुआ सबसे पहले आपका हावड़ा कुगुली आपका जो ट्रेन है वह स्टार्ट इसके बाद आपका सीधा 1856 में जाके मड्रास में होता है मड्रास में आपका कहुआता है गोयापुरम वासरा पड़ी तू वलाजा रोल ठीक है तू वलाजा रोल इन और आपका इसके बाद आपके कुछ अलग इवेंट्स जो इसके अलावा है आपका इस्टार्ट होता है इस्टन बेंगॉल रेलवे अब यह आपका स्टार्ट हो गया इसके बाद इसकी वज़ाद से 1873 में आपका फर्स्ट प्राम वेख होता है इंटिव्यूस कॉलकटा में जो आपका श्यालदा से स्टार्ट होकर जाता है अब इसके बाद आपका अर्मेनिया घाट तक मैसे यह रगा देती हूं कर लोड़ देश्यालदा से लेके आपका अर्मेनिया घाट तक 73 में यह होता है और 74 में आपका बॉम्बे जालदा होता है speech कि कि छी वाला आपकर होता था horse driven होता था this is the point आप याद रखने होंगे सीज में एक इन उसके बाद और एक important जीज दिंगी एक जोड स्वें कि एक क्यों आप कर दिंग याद रखने तने 1855 में school दो स्टीम छोकोमोटित शोड़ को पढ़ने ज़े थे यह इंपोर्टन जीज और आपका उनीस सो बीस के बाद हो जाता है स्टार्ट इलेक्रिक सिंग्ड यह आपका बंबे में हुआ था आपका बंबे में करी रोट से लेके तादर इन दा बंबे तादर ना लाइप लेक्ड नाइप आपका पेसंजर रेलवे के बादर में कोड़न में सकते हैं तो अभी आगे नहीं लुटी चुंझे लेसको आप सिर्फ नहीं तक ही रहने दीजिए और कोई डाउट होता है अगर आपको इसे रेलेटिद तो आपको से बूल सकते हैं अगर अगर अच्छा लगता है आपको सम अगर आपको कुछ में पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर टेलीग्राम का जो अपना चैनल आप टेलीग्राम पे में पूछ सकते हैं और मुझे लग रहे है शायद बीछे वीडियो में आवास बहुत स्लो आई होगी डिजन वास देट कि मैंन आपको प्रोब्लम होता है तो आपके तो बागे थाको प्रोबलम होता है कि आपके तो इस्टू मच वर बीग विद में तो यह उताओ